सभी को मेरा नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं अच्छी हूँ। वेलकम है आपका मेरे चैनल मधु के व्लॉग में। तो फ्रेंड्स, अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और मैं सुनाने जा रही हूँ आपको फिर एक अच्छी सी कहानी। और बताइएगा कि आपको कैसी लगी, क्योंकि जब कहानी अच्छी लगती है तो अपने आप से ही मन में उसको किसी को सुनाने का या शेयर करने का मन करता ही करता है। तो सुनिएगा, ये कहानी है एक मध्यम परिवार की, कि एक परिवार में क्या होता है कि लड़का दसवीं पास का रिज़ल्ट जब आता है तो अब बहुत ही उसके पिता बहुत ही तेज़ी से खुश होते हुए भागते हुए अंदर आते हैं और कहते हैं आ, कि कि देखो श्रीमती जी, बहुत खुशी की बात है, आज मेरे बेटे ने नब्बे प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं दसवीं की परीक्षा में, तो बहुत ही खुशी की बात है। ऐसा करो, आज खीर या मीठा दलिया बना लो, स्कूल की परीक्षा में हमारे लाडले को नब्बे प्रतिशत अंक मिले हैं। तो पिता बहुत ही खुश थे। कहते हैं ना कि जब कोई खुशी की बात होती है तो अपने आप से ही बहुत ज़्यादा अंदर से मन प्रफुल्लित हो उठता है। तो खुशी छुपाए नहीं छुपती। और माँ किचन से दौड़ती हुई आई और बोली, सच मुझे भी दिखाइए मेरे बच्चे की कामयाबी की पर्ची। ये सुनते ही बीच में लड़का फटाफट से बोला, क्या पापा किसे रिजल्ट दिखा रहे हैं? क्या वह पढ़ी लिखी पढ़ लिख सकती है? वह तो अनपढ़ है। ये वर्ड किसने यूज़ किए? उस बच्चे ने अपनी माँ के लिए यूज़ किए। और <clears throat> माँ वहीं बैठी बैठी कुछ भी ना कह पाई और उसकी मतलब आँखों में आँखें भर आई थी, लेकिन उसने अपने आंसुओं को भी नहीं गिरने दिया और हल्के से धीरे से उसने अपने आँखों को पल्लों से पोंछती हुई पोंछती हुई माँ चुपचाप दलिया बनाने चली गई। लेकिन माँ ने एक बार भी ये नहीं कहा कि बेटा ऐसा क्यों कह रहे हो, और पिता ने भी उसको उस टाइम कुछ भी नहीं कहा। तो क्या होता है, जब माँ अंदर दलिया बनाने के लिए चली गई तो पिता को ये बात, पिता ने बात सुनी तो सही, लेकिन उनको भी ये बात अच्छी नहीं लगी कि बेटे ने अपनी माँ के लिए ये शब्द कहे। फिर उन्होंने लड़के को कहा और वाक्यों में जोड़ा और कहा, हाँ बेटा सच कहा तुमने, बिल्कुल सच कहा। जानता है जब तू गर्भ में था तो उस दू उसे दूध बिल्कुल पसंद नहीं था। किसको? तेरी माँ को। तेरी माँ ने तुझे स्वस्थ बनाने के लिए हर दिन नौ महीने तक दूध पिया, लेकिन उसे दूध बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन वो ये चाहती थी कि उसका बेटा बिल्कुल स्वस्थ पैदा हो, क्योंकि वो अनपढ़ थी ना, इसलिए।
फिर तुझे सुबह सात बजे स्कूल जाना होता था, इसलिए वह सुबह पाँच बजे उठकर तुम्हारा मनपसंद नाश्ता और डिब्बा बनाती थी। जानता है क्यों? क्योंकि वह अनपढ़ थी ना, इसलिए। जब तुम रात को पढ़ते पढ़ते सो जाते थे तो वह आकर तुम्हारी कॉपी व किताब को बस्ते में रखकर फिर तुम्हारे शरीर पर ओढ़नी से ढक देती थी और उसके बाद ही वह सोती थी। जानते हो क्यों? क्योंकि वह अनपढ़ थी, इसलिए वो यह सब कुछ करती थी। बचपन में तुम ज़्यादातर समय बीमार ही रहते थे, तब वो रात रात भर जागकर सुबह जल्दी उठती थी और काम पर लग जाती थी। जानते हो क्यों? क्योंकि वह अनपढ़ थी ना, इसलिए। तुम्हारे ब्रांडेड कपड़े लाने के लिए मेरे पीछे पड़ जाती थी और खुद सालों तक एक ही साड़ी में रहती थी। जानते हो क्यों? क्योंकि वह सचमुच अनपढ़ थी ना, इसलिए। बेटा, पढ़े लिखे लोग पहले अपना स्वार्थ और मतलब देखते हैं, लेकिन तेरी माँ ने आज तक कभी नहीं देखा, क्योंकि अनपढ़ है ना वो, इसलिए। वो खाना बनाकर हमें परोस कर कभी कभी खुद खाना भूल जाती थी, लेकिन मैं गर्व से कहता हूँ कि वह तुम्हारी माँ अनपढ़ है। यह सब सुनकर लड़का रोते रोते और लिपट कर अपनी माँ से बोला, माँ, मुझे नब्बे प्रतिशत अंक मिले हैं, फिर भी मैं अशिक्षित हूँ और आपके पास पीएचडी के ऊपर की उच्च डिग्री है। क्योंकि आज मैंने अपनी माँ के अंदर छिपे रूप में डॉक्टर, शिक्षक, वकील, ड्रेस डिज़ाइनर, बेस्ट कुक, इन सब के दर्शन किए हैं। मुझे माफ़ कर दो माँ, मुझे माफ़ कर दो। और बेटा बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। माँ ने तुरंत अपने बेटे को उठाकर सीने से लगाते हुए कहा, पगले रोते नहीं हैं, aaj to Khushi ka din hai, chal Hans. और उसने फिर मेरा माथा चूम लिया। दुनिया की सभी माँ को समर्पित। तो माँ ऐसी होती है। तो आपने सुनी होगी ये कहानी। कहानी क्या होती है, ये हकीकत होती है, लेकिन हम किसी का नाम ये सब चीज़ें लेना मतलब यहाँ पर सब कुछ अच्छा सा नहीं लगता है, तो तो इस वजह से इसे कहानी का रूप दिया जाता है। ये जीवन की एक हकीकत है, क्योंकि बच्चे भी और बच्चे तो गलती करते ही करते हैं, अगर बड़े भी उस चीज़ को सपोर्ट करें तो ये गलती बहुत भयानक रूप से मतलब सिद्ध होती है। जैसे कि उसके पिता ने उसके बेटे को समझाते हुए सारी बात कही और उसने बात समझ में भी आ गई क्योंकि बच्चे का जो मन होता है बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही कोमल होता है। और उसके मन में ये बात थी तो उसने ये बात कही और उसके पिता ने उस बात को किस तरीके से, किस तरीके से उसको समझाते हुए सारी बात कह, बताई और बेटा समझ गया। तो इन सब चीज़ों को सुनकर वाकई में ही बहुत ज़्यादा मन में एक तरीके से ना अजीब से भाव आते हैं क्योंकि हमने भी अपनी माँ को देखा है और महसूस किया है कि वाकई में ही उस समय हम लोगों को ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती। हमें लगता है हमारी माँ हमें टोकती है, हमें सुनाती है, हमें डांटती है, हमें पीटती है या हमें ऐसा करने के लिए मना करती है, लेकिन उसके पीछे के जो भाव है, उसके पीछे का जो उनका एक डर होता है अपने बच्चों को आगे बढ़ने का या फिर किसी गलत संगत में जाने का तो वो भाव से ही वो उसको हर चीज़ से मतलब सुरक्षित करती है। कभी डांट के, कभी प्यार से, कभी किसी भी तरीके से उसको मैनेज करती है। और ये हर माँ का एक रूप होता ही होता है। और मुझे भी आज सुनकर बहुत अच्छा लगा। और कभी-कभी अपने मन की, अब जब हम हम खुद माँ बन गए हैं, हमारे बच्चे आज इतने बड़े हो गए हैं, वो जब इस तरीके की बातें करते हैं तो हम अपने पीछे जाकर इस चीज़ को सोचते हैं कि ये क्या हमने भी ऐसा किया, लेकिन नहीं था उस समय में और आज के समय में तो खैर बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और हम तो अपनी माँ से आज तक डरते हैं, इतनी उम्र हो गई कि हमारी मम्मी आज भी अगर हमसे एक वर्ड ज़ोर से बोल देती है तो हमें बहुत मतलब बुरा लगता है। लेकिन आजकल हम बच्चों को डांट भी नहीं सकते क्योंकि हमें डांटने की आदत ही नहीं रही है। हम लोगों को एक तरीके से बच्चों को बस समझ लो बहुत छोटे छोटे रूप जब होंगे तभी डांटा होगा, आप कभी डांटते भी नहीं है। हमारी उम्र तो आज भी हमारी छोटी छोटी गलतियों को बहुत जल्दी से मतलब वो करती हैं। तो माँ तो माँ ही होती है और कुछ भी कहती हो चाहे कुछ भी करती हो, उसमें बस अपने बच्चों को सुरक्षित रखने का एक भाव होता है और कुछ नहीं होता है। चाहे वो कहीं कुछ गलत सुनकर हुआ हो कि भाई वहाँ ऐसा हो गया, हमें अपने बच्चों को सेफ़ रखना है, यहाँ ऐसा हो गया, हमें अपने बच्चों को ऐसे करना है, तो वो सिर्फ एक डर होता है उनके अंदर और वो उन सब चीज़ों से बचाने के लिए ये सब हमें रोकती टोकती है। तो आ, कैसी लगी आप लोगों को कहानी बताइएगा ज़रूर। और जो भी मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत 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 ज़रूरत है। मेरा छुटकू रो रहा है उधर, अरे क्यों रो रहा है ये? अरे मंजू, तो चलिएगा, फिर करते हैं आज का कहानी का यहीं पे एंड। और हमारा छुटकू बहुत ज़ोर ज़ोर रो रहा है, पता नहीं क्या हुआ। ये कभी कभी पता नहीं ऐसी अचानक रोता है, सो के उठता है ना तो बहुत ही अचानक से बहुत तेज़ तेज़ रोने लगता है। तो फिर मिलते हैं कल आपसे एक अच्छे से नए ब्लॉग के साथ में या कोई कहानी कथा के साथ में। तो इसी के साथ okay, bye bye, good night, take care friends, bye bye. अरे बाबू क्या हो गया?